आ, बच्चों मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ रिटायरमेंट ऑफ अ पार्टनर में एडजस्टमेंट ऑफ पार्टनर्स कैपिटल वाले टॉपिक को। इसकी शुरुआत मैं कर रहा हूँ टाइप वन से, जो बहुत ही आसान टाइप होती है बच्चों, जहाँ पर आपको total capital of new firm question में ही गिवन होती है। ठीक है बच्चों, तो जहाँ पर आपको total capital of new firm question में ही गिवन होगी तो आपको टोटल कैपिटल निकालने का प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वो क्वेश्चन में गिवन ही है। आपको बस क्या करना है कि जो भी टोटल कैपिटल निकल कर आई है आपको उसको रिमेनिंग पार्टनर्स के, क्योंकि जो पार्टनर रिटायर हो गया उसका इस total capital of new firm से कोई मतलब नहीं है, आप इस total capital of new firm को रिमेनिंग पार्टनर्स के जो है न्यू रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहला काम तो आप ये करिए। फिर क्या करना है आपको, ये देखिए, आपको उनके कैपिटल अकाउंट को क्लोज कर देना है विद their new Capitals, यानी उनकी जो नई कैपिटल निकल कर आई हैं स्टेप वन से, उन्हीं के कैपिटल अकाउंट में एज अ क्लोजिंग बैलेंस लिखी जाएंगी। ठीक है बच्चों, फिर उनकी कैपिटल अकाउंट्स को कंपेयर करिएगा, डेबिट साइड को और क्रेडिट साइड को। ठीक है बच्चों, क्योंकि ये कैपिटल आपने बाहर से लाके डाली हैं तो कैपिटल अकाउंट बैलेंस नहीं होंगे, आपको करने पड़ेंगे, वो सेल्फ बैलेंस नहीं होंगे। ठीक है बच्चों, अब आप उन्हें बैलेंस कैसे करोगे, या तो पैसा ला के करोगे या फिर पैसा निकाल के करोगे। क्रेडिट साइड बड़ी है डेबिट साइड से तो वो पैसा निकाल लेगा, क्योंकि इसका मतलब होता है पुरानी कैपिटल ज़्यादा है नई कैपिटल से। और अगर डेबिट साइड बड़ी है क्रेडिट साइड से तो इसका मतलब पैसा कम पड़ गया, तो उस पार्टनर को पैसा लाना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, या सिंपली ये कह लीजिए कि पुरानी कैपिटल अगर ज़्यादा है नई से तो पैसा निकाल लेगा पार्टनर, और अगर नई कैपिटल ज़्यादा है पुरानी से तो पैसा पार्टनर को लाना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, यही काम हम पार्टनर का करंट अकाउंट बना के भी कर सकते हैं। अगर क्वेश्चन में कहा गया है कि हम एक एडजस्टमेंट जो कराना चाहते हैं कैपिटल अकाउंट के अंदर, वो करंट अकाउंट से कराना चाहते हैं, ना कि कैश से, तो ऐसे में जहाँ पे आपने टू कैश लिखा होगा वहाँ पे आप टू करंट अकाउंट लिख दीजिएगा उस पार्टनर का। जहाँ पर आपने बाय कैश लिखना चाह रहे हो वहाँ पर आप बाय करंट अकाउंट लिख दीजिएगा। बस यही फ़र्क होता है। ठीक है बच्चों, और क्योंकि आप एडजस्टमेंट करंट अकाउंट से कर रहे हो तो जहाँ पे आपने बाय करंट अकाउंट लिखा है इसका मतलब क्रेडिट, कैपिटल तो क्रेडिट हो रही है, करंट अकाउंट डेबिट हो रहा है, ये करंट अकाउंट एसेट साइड में जाएगा। जहाँ पर आपने टू करंट अकाउंट लिखा है कैपिटल अकाउंट के अंदर, इसका मतलब कैपिटल अकाउंट डेबिट हो रही है और करंट अकाउंट क्रेडिट हो रहा है, तो ये वाला करंट अकाउंट लायबिलिटी साइड में जाएगा of the new balance sheet. ठीक है बच्चों, तो ये आपकी टाइप है टाइप नंबर वन। अब आइए इससे जुड़ा हुआ एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये जो है बुक टी एस ग्रेवाल का रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर का illustration36 या 36 है बच्चों।
ठीक है बच्चों, तो इसको करते हैं और इससे आपको और क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से ये एडजस्टमेंट किए जाते हैं। तो ये जो illustration36 है बच्चों, retirement of partner, T S Grewal book का एडिशन 2022 है ये। तो illustration36 को जिस तरह से है कि आपको तीन पार्टनर्स गिवन है, Arun, Tarun और Varun, जिनका पुराना रेशियो 432 है। Tarun रिटायर हो गया 1 April 2022 को, और इन तीनों की कैपिटल दे रखी है आपको इस तरह से, ये सारे एडजस्टमेंट करने के बाद आई हैं, 19,650, 19,800 और 9,150। और जैसा कि मैंने कहा था कि total capital of new firm ऐसी टाइप में गिवन होती है, तो यहाँ भी आपको दे रखी है। The total capital of new firm is rupees 28,000 और साथ के साथ नया रेशियो भी दे रखा है Arun और Varun का। याद रखिएगा बच्चों, Tarun का इस टोटल कैपिटल से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये total capital of new firm है और न्यू फर्म में Tarun है ही नहीं। ठीक है बच्चों, तो आपसे क्या मांगा गया है वो बता देता हूँ। आपसे मांगा गया है कि आपको पता करना है कि Arun और Tarun, सॉरी Arun और Varun को कितना पैसा लाना पड़ेगा या कितना पैसा ले जाना पड़ेगा अपनी कैपिटल को नए रेशियो के अकॉर्डिंग एडजस्ट करने के लिए। और नया रेशियो फाइव इज टू थ्री है Arun और Varun का, ये बात भी ध्यान रखिएगा। ये जो total capital of new firm है वो इनके नए रेशियो में बांटी जाएगी, और जो टोटल कैपिटल इनकी निकल कर आएगी नई वाली, उसको इनकी एडजस्टेड कैपिटल से जो गिवन है आपको सारे एडजस्टमेंट के बाद उससे कंपेयर किया जाएगा। अगर नई ज़्यादा है तो पैसा लाना पड़ेगा, अगर पुरानी ज़्यादा है तो पैसा लेकर जाएगा। तो ये क्वेश्चन में इस बार उन्होंने कैश के थ्रू ही एडजस्टमेंट करने को कहा है, करंट अकाउंट के थ्रू नहीं कहा है। ठीक है बच्चों, तो देखिए बच्चों, total capital of new firm जो कि 28,000 है, उसको नए रेशियो में बांट दिया मैंने Arun और Varun के। तो 28,000 का फाइव बाई एट सत्रह पाँच सौ होता है, 28,000 का थ्री बाई एट होता है दस पाँच सौ। तो अट्ठाईस पाँच सौ और दस पाँच सौ इनकी नई कैपिटल आ गई जो कि नए रेशियो के अकॉर्डिंग है। अब इनकी कैपिटल को कंपेयर करेंगे, इनकी नई कैपिटल और एग्जिस्टिंग कैपिटल। अब इस क्वेश्चन में कैपिटल अकाउंट तो नहीं बनाना है, तो स्टेटमेंट के थ्रू ही हम कंपेयर कर रहे हैं। नई कैपिटल लिखी सत्रह पाँच सौ और दस पाँच सौ, एग्जिस्टिंग कैपिटल लिखी जो हमें क्वेश्चन में दे रखी थी उन्नीस छः सौ पचास और नौ हज़ार एक सौ पचास। साफ नज़र आ रहा है कि Arun की पुरानी कैपिटल ज़्यादा है, नई कम, तो वो पैसा निकाल लेगा। ठीक है बच्चों, देखिए ए में नई कैपिटल, बी में आपका एग्जिस्टिंग कैपिटल, सी में इनका डिफरेंस। अब डिफरेंस पॉजिटिव आया तो पैसा लाना पड़ेगा, डिफरेंस नेगेटिव आया तो पैसा लेके जाएगा। तो Arun का डिफरेंस नेगेटिव आया क्योंकि उसकी एग्जिस्टिंग कैपिटल ज़्यादा है उसकी नई कैपिटल से, तो वो पैसा निकाल लेगा। Varun की नई कैपिटल ज़्यादा है उसकी एग्जिस्टिंग कैपिटल से, तो उसे पैसा लाना पड़ेगा। अब आइए इनकी एंट्रीज देख लेते हैं। Arun पैसा लेके जा रहा है तो पैसा लेके जब जाएगा पार्टनर तो कैपिटल कम हो जाएगी और साथ साथ कैश भी कम हो जाएगा। कैपिटल कम होगी तो डेबिट, कैश कम होगा तो क्रेडिट। Varun जब पैसा लाएगा तो कैश इंक्रीज हो रहा है बिजनेस का, तो कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा और Varun की कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हो जाएगी। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से ये एंट्रीज बनेंगी। अब ये तो केवल एक कैपिटल एडजस्टमेंट वाला ही पॉइंट था इस क्वेश्चन के अंदर। जब बड़े-बड़े क्वेश्चन भी करोगे तो आपको लॉजिक यही वाला अपनाना है बस। बाकी पहले सारे काम वो वाले कर लीजिएगा, नॉर्मली करा करते हैं जो आप, फिर इनकी क्लोजिंग कैपिटल निकाल लीजिएगा सारे एडजस्टमेंट के बाद, और टोटल कैपिटल गिवन ही होगी आपको, उसको नए रेशियो में बांट दीजिएगा और इसी तरह से कंपेयर करके अगर कैश से का है तो कैश से एडजस्टमेंट कर लीजिएगा। मैं बड़ा क्वेश्चन भी करके दिखाऊंगा ताकि आपको और अच्छी तरह से क्लियर हो जाए बच्चों, लेकिन इस वीडियो में भी इतना ही रखते हैं।